जीवन के बारे में हिंदी में आश्चर्यजनक तथ्य। Amazing facts आपके लिए कुछ नया जानने के लिए लिखा गया है। दोस्तों, हमारे आसपास की दुनिया में कई तरह के रोचक और मज़ेदार चीज़ें मौजूद हैं। यदि हम अपने आसपास नज़र घुमा कर देखें तो ऐसी कई चीज़ें दिखाई देंगी जिन पर हमने कभी ध्यान ही नहीं दिया, पर यदि इन बातों पर ध्यान दिया जाए तो हमें कई नई नई बातों को जानने का मौका मिलेगा। जब एक माँ अपने बच्चे को जन्म देती है तो उसे उतना ही दर्द होता है जैसे उसके शरीर की बीस हड्डियां टूट गई हों। यदि कोई व्यक्ति ज्यादातर समय अपने नाखून काटता है तो यह इंगित करता है कि वह या तो परेशान है या चिंतित है। जब कोई व्यक्ति सच बोलता है तो उसके हाथ अधिक हिलते हैं, जबकि जब वह झूठ बोलता है तो उसका शरीर काम करता है। यदि आप बहुत हंस रहे हैं और यह रुक नहीं रहा है तो आप हंसी को रोकने के लिए अपने शरीर पर पोनी नंच कर सकते हैं। अंगूठे के बाद वाली उंगली हमारे हाथ पर सबसे ज्यादा संवेदनशील होती है। हमारे होठों में त्वचा की तीन से चार परतें होती हैं, जिससे हमारे होठों का रंग गुलाबी और लाल दिखाई देता है। अगर किसी का कद छोटा है तो इसका मतलब है कि वह 90 परसेंट समय से गर्भाशय में था और उसकी मां को चिंता होती। मनोविज्ञान के अनुसार यदि कोई व्यक्ति छोटी छोटी बात पर क्रोधित हो जाता है तो यह इंगित करता है कि वह अपने जीवन में प्रेम के महत्व को महत्व देता है। औसत बुद्धि वाले लोगों की तुलना में बुद्धिमान लोग तेजी से क्रोधित हो जाते हैं। जब हमें नजरअंदाज किया जाता है तो हमारे शरीर में ऐसे रसायन निकलते हैं जो हमें चोट लगने पर निकलते हैं। यदि कोई व्यक्ति जरूरत से ज्यादा सोता है तो संभावना है कि वह आंतरिक समस्याओं के कारण उदास है। यदि कोई व्यक्ति 12 दिनों तक गाड़ी नहीं चलाता है तो उसकी मृत्यु हो सकती है। मांसाहारी खाने वाले लोगों ने अपने जीवनकाल में सात हजार से अधिक जानवरों का सेवन किया है। एक व्यक्ति अपने पूरे जीवन में जितना समय शेविंग करता है, वह उसके पूरे जीवन के छह महीने के बराबर होता है। एक अध्ययन के अनुसार जिस व्यक्ति को अधिक ठंडे डरावने सपने आते हैं, उसके होने की संभावना अधिक होती है।
अगर आपको कम नींद आ रही है और सिर में दर्द हो रहा है तो इसका मतलब है कि आप अपना ज्यादातर समय कंप्यूटर के मोबाइल पर बिता रहे हैं और कंप्यूटर के रेडिएशन के कारण अक्सर सिरदर्द और नींद की कमी की समस्या होती है। जो लोग अधिक भोजन करते हैं, उनमें संज्ञानात्मक और श्रवण क्षमता कम होती है। दुनिया में ज्यादातर लोग पेन खरीदने के बाद अपना नाम लिखना शुरू करते हैं। यदि आप दिन में सोते समय स्वप्न देखते हैं तो यह लाभकारी होता है क्योंकि यह आपकी रचनात्मक शक्ति को बढ़ाता है। अगर आप प्याज काटते समय चिंगम इकट्ठा करेंगे तो आप रोएंगे नहीं। अपने जीवन काल में औसत व्यक्ति 30 से 35 बार भोजन करता है। मानव आंख की भौहों में लगभग 550 बाल होते हैं। हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी को स्टेपीज कहते हैं। एक जीवन काल में मानव शरीर की त्वचा 800 से 900 बार बदलती है। एक सामान्य व्यक्ति अपने जीवन काल में लाल रंग के लगभग दो स्विमिंग पूल बना सकता है। यदि आपने कभी ध्यान किया है तो आप देखेंगे कि सुख का पहला आंसू दाहिनी आंख से गिरता है और दुख का पहला आंसू बाईं ओर से गिरता है। जब कोई व्यक्ति बहुत ज्यादा सोचता है तो तनाव के कारण उसे दिल का दौरा पड़ने का खतरा बढ़ जाता है, जिससे रक्त के थक्के बनने लगते हैं। एक अध्ययन के अनुसार लोग थकने के बाद अधिक ईमानदार हो जाते हैं। मानव शरीर तीन से चार बजे के बीच सबसे कमजोर होता है और ज्यादातर लोग इस समय सोते समय मर जाते हैं। जब आप जरूरत से ज्यादा सोते हैं तो आपका दिमाग ज्यादा सोता है। जो अकेला होता है वह दूसरों का अकेलापन अच्छी तरह देख सकता है। मनुष्य अपने जीवन काल में लगभग 2.5 मिलियन बार जम्हाई लेता है। अगर कोई व्यक्ति पूरी रात जागता है तो उसकी 161 कैलोरी खत्म हो जाती है। एक आदमी अपने जीवन के 25 साल सोता है। मानव शरीर इतनी गर्मी उत्पन्न करता है कि पानी आधे घंटे में उबल सकता है।
जब हम तेज आवाज सुनते हैं तो हमारी आंखों की पुतली फैल जाती है। हम सभी अपने लार से खाने वाले खाद्य पदार्थों के स्वाद का पता लगाते हैं। अगर हमारे मुंह में लार नहीं है तो हम कुछ भी नहीं चख सकते हैं। अगर आप धूम्रपान करते हैं तो एक सिगरेट आपके जीवन को 11 मिनट कम कर देती है। एक इंसान का दिल प्रति वर्ष 40 मिलियन से अधिक बार धड़कता है। धड़ से अलग होने के बाद भी मानव शरीर 20 सेकंड तक जीवित रहता है। जन्म के 10 मिनट बाद ही बच्चे का दिमाग इतना विकसित हो जाता है कि वह समझ सके कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। एक इंसान के दिल का वजन औसतन दो सौ नवासी दशमलव छह ग्राम होता है। एक सामान्य मानव मस्तिष्क में इतनी ऊर्जा होती है कि वह 40 वाट के बल्ब को 24 घंटे बिजली दे सकता है। जब मेरे बच्चे सात साल के होते हैं तो मैं आमतौर पर झूठ बोलना शुरू कर देता हूँ। एक अध्ययन के अनुसार शनिवार की रात लोग सबसे ज्यादा खुश होते हैं। जो लोग भीड़ देखकर जेब में हाथ डालते हैं, वे थोड़े शर्मीले होते हैं। यदि कोई व्यक्ति छोटी-छोटी बातों पर क्रोधित हो जाता है, तो यह इंगित करता है कि उसका हृदय कोमल है। जब मनुष्य जन्म लेता है तो उसके शरीर में 306 हड्डियां होती हैं, लेकिन जैसे-जैसे वह बड़ा होता जाता है, ये हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं। इसका सीधा सा कारण यह है कि कुछ हड्डियां आपस में जुड़ जाती हैं। यदि आपके मन में नकारात्मक विचार हैं, तो उन्हें कागज पर लिख लें और कूड़ेदान में फेंक दें, यह आपको बेहतर महसूस कराएगा। शोध के अनुसार अगस्त का महीना दुनिया में सबसे उपजाऊ माना जाता है। दुनिया की लगभग 11% आबादी अपने बाएं हाथ का इस्तेमाल करती है। जो लोग कम नींद लेते हैं, उनके शरीर में कोर्टिसोल नामक हार्मोन का उत्पादन होता है, जो स्तन कैंसर, उच्च रक्तचाप, दिल का दौरा और स्ट्रोक जैसी समस्याओं का कारण बनता है। एक पुरुष के जीवन का एक वर्ष महिलाओं को घूरते हुए व्यतीत होता है। मासिक धर्म एक महिला के जीवन के चार साल लेता है। मस्तिष्क के रोगी आज के बच्चों की तरह चिंतित होते थे। आज के समाज में डिप्रेशन एक बड़ी समस्या है।